नमस्कार आप देखे रहे हैं कमार्टी रांड आप मैं हूँ मनीशा गुपत और आज बात करेंगे मौनसून की जहाँ पर अब इसकी जो चाल है धीमी होती भी नज़राई है और अगर आप जून एक से सत्रा जून तक के यहाँ पर नंबस देखें तो 20% बिलो नॉर्मल साथी बात करेंगे सोयबीन की क्यूंकि मदर प्रदेश की अगर बात की जायद हो की सोयबीन का हब माना जाता है यहाँ पर बारिश 54% बिलो नॉर्मल है क्लियरली पिछले साल जैसी स्थिती होती हुई नज़रा रही है जब हमने बारिश में एक डिले आता हुआ देखा था बुआई में डिले था और हार्वेस्ट में भी इस वज़ा से डिले था तो as of now की जो स्थिती है वहाँ पर नंबस भीक हैं साथी बत करेंगे कच्चे तेल की जहाँ पर कल करीबन 2% की तेजी के साथ साथ 6 हफ़ते के हाईज पर अब कच्चे तेल में कारोबार होता हुआ नज़राया है असी के ओपर WTI में और 84 के ओपर यहाँ पर Brent में कारोबार है इन सब पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं स्काइमेट के वाइस प्रेजडेंट मेटरलोजी अन क्लाइमिट चेंज महेश पलावट सोपा के एक्जेक्यूटिव डिरेक्टर मिस्टर डी एन पाठक और ब्रेक के बाद हम बात करेंगे मुतिलालो उस्वाल के किशोर नारने से लेकिन हमा को ये भी बता दें कि माना ये जा रहा है कि दालों का उत्पादन बढ़ाने के लिए सरकार उड़द और तूर डाल की MSP करीबन 10% तक बढ़ा सकती है सूतरों के मताबिक सरकार सौयबीन और सनफलार ओयल की MSP में 5-7% का इजाफा कर सकती है कैबिनेट एक हफ़ते में इसे मनजूरी दे सकती है ऐसा हमारे जानकारों से सुनने को मिला है एक डीटेल खबर लेते हैं मेरे साथ मेरे से योगी असीम मंचंदा है असीम नमस्कार क्लियरली इवन बिफोर नई सरकार ने यहां का गठन हुआ वाजार MSP का इंतजार तो करी रहा था बारिशे आ चुकी है MSP के जो CACP के आंकड़े हैं वो रेकमेंडेशन भी हमने आते हुए देखे हैं अब आप यहां पर क्या सुन रहे हैं देखें मनीशा अगर मैं इस पिछले साल की बात करूँ काफी कम देखने को मिला जिसकी वजह से दालों का जो दाम है वो बजार में काफी बढ़ जाए कई राजियों में बात करूँ तो तूर दाल दोस्तों में प्रतिकिलों से उपर मिल रही है उड़त दाल के दाम 170 रुपे प्रतिकिलों पहुँच गए है और ज्यादा थराम को इंपोर्ट के उपर निरबर होना पड़ा तो सरकार यह चाहते हैं कि हम इसके उपर दालों के उपर ज्यादा फोकस करें तो इस बार हम को दालों के कीमतों में भारी बड़ोतरी को मिल सकती है जो हम्मे सुत्र बता रहे हैं कि कल शाम को केबिनेट की बैटक होने वाली है इस बैटक में मंजूरी दी जा सकती है तो अक बड़ा बुस्त by प्रोडेक्शन ओं के मुकाबले 30-40% दकम को बढ़ोत्री देखने को मिली तो सरकार वहाँ पर भी बड़ा फोकस करेगी सोयबीन, द्राउननेट और उनके दामों के अंदर हमको यहाँ पर 5-7% की बढ़ोत्री देखने को मिल सकती है तिसरी बात करूँ पैड़ी की तो पैड़ी की हमने इस बार काफी ज्यादा प्रक्रमेंट अल्रेडी कर लिया है तो पैड़ी के दामों में हम एक ज्यादा उतरी 4-5% की हमको देखने को मिल सकती है वैसे बता दू कि जून के पहले हफ्ते के अंदर MSP अनाउस हो जाता था लेकिन इस बार थोड़ी सी देरी से चल रहा है खासतर पर कि इस बार चुनाब काफी देरी से हुआ उसके विए सरकार का गठन काफी देरी से हुआ तो जब सीम हमें बता रहे थे कि यूजली MSP हम फर्स वीक आफ जून में आता हुआ देखते हैं क्योंकि बारिशन तब तक शुरू हो जाती हैं लेकिन इस बार ये अल्मोस तीसरे हफ़ते में यहां पर पहुँचता हुआ मिस्टर पाठक बहुत शुक्रिया साथ जोड़ने के लिए आप से ही पहले आना चाहेंगे और MSP पर जाना चाहेंगे 5-7% सोया और सन की MSP बताई जा रही है कैसे देखते हैं आप इस सरह के इजाफे को सन तो अपने आप बहुत कम पैदा होता है उसके MSP बढ़ाने घठान इसको ज़्यादा फर्क पढ़ने रहा है सन पे कोई बहुत सारा काम भी नहीं हो रहा है कहीं पे उसके उपर बढ़ाई जाए सोयबीन में जरूर यह क्या इंडिकेटिव है थरकार तो खरीदी करती नहीं है और इस साल को अगर छोड़ दें तो सोयबीन के भाव हमेशा MSP से काफी उपर रहते हैं अगर 10% बढ़ेगी तो 5,500 करीब हो जाएगी किसान को डिफिनिटी थोड़ा सा प्रोट्साहन मिलेगा लेकिन किसान को प्रोट्साहन सायद डिवटी बढ़ाने से थोड़ा ज्यादा मिलेगा क्योंकि सोयबीन के भाव थोड़ा ओपल जाने की दुरूत है क्योंकि पिछले कई महिने से MSP के आसपास या उससे नीचे चल रहे हैं तो पढ़ेगी MSP तो ठीक है अगर सरकार थोड़ी खरीदी भी करे या कोई प्राइस डिफरेंट रिम्बर्स्मेंट सिस्टम लेके आए भावांतर तो थोड़ा ज़्यादा फाइदा किसान को होगा एर इंडर्स्री को भी देखते हैं भी वाट डिसिंदी गवर्मेंट ट लेते हैं और हमारे साथ महेश पलावर जी है महेश जी कोई बहुत अच्छी खबर नहीं है यहाँ पर बीस परसेंट बिलो नॉर्मल कई लाकों में अभी भी हीट वेव और अल्मोस जून का एंड होने के करीब है कैसी देखते हैं आप यहाँ पर कुछ चिंता बनती भी द अच्छा था और आज 18 जून हो गई यानि 19 दिन से वहीं का वहीं है और आपने देखा होगा कि जो साउथ गुजदात के आगे भी मंतून नहीं बढ़ा है और जो लगातार एक अपते से बढ़ता जा रहा है नौ परसेंट से 20-22 परसेंट तब आ गया है तो अब क्या होग और उनिस या कल से और परसों से ही और उनिस बीस तारिक से बिहार जारखंड पश्चिम मंगाल और इसा और जो च्छतिस गड़के कोछ इलाके हैं यहां पर बारिश शुरू हो जाईए मद्य परदेश में भी आज और कल अच्छी बारिश दिखाई दे रही है और फिर यह जो आम है दीरे दीरे आगे बढ़ेगी और ऐसा लगना है कि 27 या 28 तारीक तक जो मांसून है वो दिल्ली तक भी पहुंच सकता है और जो साउथ में है या वेस्ट गोश्ट पर है वहां पर भी आप बारिश बढ़ने वाली है दो दिनों के बाद जो महराष्टा का यहाँ पर भी बारिश बढ़ेगी और साउथ पेनिस लाव में भी मांसून रिवाइब करने वाला है और सबसे अच्छी बात है कि गुजरात में जो हल्की बुल्की बारिश हो रही है वो सुरू हो जाएगी और बढ़ेगी और जो MP के साथ मदी परदेश के साथ साथ जो इस्टन पार्स ऑफ राजिस्तान है वहाँ पर भी अगले 23 या 24 तारिक से अच्छी बारिश शुरू हो जाएगी यानिकि कुछ दिनों का और इंतियार है और मांसून अब रिवाइबर बोर्ड पर आ गया है महीर जी जिस तरह का डेफिसिट फिलहाल हम यहाँ पर जून में क्रियेट कर चुके हैं आप वो संभालता हुआ देखते हैं और जिस तरह से अब ला नीना की बातचीत की जा रही है काफी सारे वोर्ल मिट्रिलोजी डिपार्टमेंट्स अब कह रहे हैं कि 60 से 70 परसंट चा जाती है जून का महीना जो है वो थोड़ा सा डेफिसिट में खरता मोल सकता है रिकवरी नहीं कर पाएगा क्योंकि अर्ट वेस्ट इंडिया में कोई प्रिमानसून एक्टिविटी नहीं हुई सेंडल इंडिया भी ड्राइए है और इस नौर्फ इस्ट इंडिया में जो इ है और इससे पहले ऐसा नहीं है कि सुखे जैसे आलात रहेंगे दीरे दीरे बारिश तो सभी जगह पर हो जाएगी जैसे ही मांसून पहुचेगा बतलब कि मंत के एंड तक जाहातर वारत के कवर कर जाएगा पश्चिमी राइस्तान पश्चिमी जो कच्छ का इलाका है गु जून और जुलाई का जो एवरेज जिने इनपाल है वो जुलाई में पूरा हो जाएगा और अगर्स तो सप्टेमर काफी अच्छा बारिश देखने को मिल सकती हैं और हो सकता है कि मांग्वून अक्तूबर के फर्ष्ट हाफ तक भी देखने को इस वार मिल जाए साथी महेर जी जो कुछ अब एक एरियास की यहाँ पर अगर बात की जाए तो महारा राश्ट्रा में 6% अबव नॉर्मल ऐस अफ नौ दिखा रहा है लेकिन बाकी जो एरियास है जैसे MP माइनस 50% है गुजरात माइनस 71% है अफकोस यह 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 इलाकों में मौनसून प्रोग कि केरल में तो लग नहीं रहा कि मांसून पूरी तरह रिकवर कर वाएगा तो कि केरल का जो average rainfall है वो बहुत जाएदा है बारिश होती रहेगी अब बिकप होगी बारिश लेकिन जो ज़वाजम बारिश होनी चाहिए जिससे कि वह average rainfall कर पाए वो नहीं कर पाएगा लेकिन य इछले कई सालों से हम देख रहे हैं तो वो थोड़ा सा डेफिशिट में ही रहता है और अगर हम बात करें महाराश्टर के जाहतर अलाकों की तो यहां पर जो सर्प्लस तो दिखाई दे रहा है लेकिन उसमें भी रीजन वाइस थोड़ा सा थोड़ा चिंता बनी हुई है कि मर परदेश में जो मांसून अभी नहीं पहुचा है और जैसे ही मांसून पहुचेगा तो यहां पर भी रिकवरी काफी तेजी से होगी राजस्तान के पूर्वी जिलों में काफी अच्छी बारिश दिखाई दे रही है सुरुआती दोर में अभी जो मुलब 24-25 तारिक से सु परदरा, अम्दावाद, यहां तक बारिश अच्छी लिखाई दे रही है तो कुल में लाकर करके जो किसानों के लिए चिंता का विशन नहीं होगा जो अगले मतब एक हफ़ते का इंतिजार है उसके बाद कई इलाफों में जहां पर ज़रूरी है वसलों के लिए वो बारि हैं बहुत शुक्रिया साथ जोड़ने के लिए और उनतवाम नंबर्स के लिए भी मिस्टर बाठाक आपसे अब जाना चाहेंगे जिस तरह से as of now of course minus 54% है लेकिन आप सोयबीन की जो initial seed demand है या initial sowing के नंबर्स है उन्हें फिलहाल कैसा देखते हैं पहले तो अगर मैं कहीं का चिंतित था लेकिन उन्होंने मेरी चिंता दूर कर दिये sowing थोड़ी सी लेट हो जाएगी जैसा उन्होंने बताया है कि महरास्टा में मत्यप्रदेश में राइस्थान में बारिश भी आएगे और ठीक आएगी तो sowing हो जाएगी थोड़ी सी लेट होगी उससे कोई पर नहीं हुआ है का जले में पांट साथ परसेंट है महराश्टा में थोड़ा बाश्यम और ये थोट्या जिलों में थोड़ी सी sowing ज्यादा है लेकिन विदर्ब में sowing नहीं है 57% अपोला में नहीं है तो अभी तो डिलिड है sowing मेरे जो अपने अपने अनुमाने वही है क पिस्ते साल के मुकाबले या तो बरावर रहेगे एक आद दो परसेंट उपर नहीं हो सकती है क्योंकि कुछ एरिया मेज में जाता देख रहा है मुझे और तुवर में भी थोड़ा सा एरिया जा सकता है या तुवर की जो इंडर क्रॉपिंग है वो थोड़ी स्वयाविन से बर सकती है तो मुझे लगता है उपज भी बहुत अच्छी रहेगी तो हम डिफरेंटली पिछे साल के मुकाबले किसी कम नंबर पर नहीं रहेंगे थोड़ा बहुत आगे पिछे है थोड़ा ज्यादा स्वयाविनी को आफ हमको मिल सकती है अशा मैं मनुवान लगा रहा हूँ मैं अभी भी उसी हार पर अटकी हूँ अगर आपको वो हार उनको भेजना है तो आप मुझे भेज़ दीजिए मैं आगे भेज़ दूगी लेकिन अगर सीड अवाइलबिलिटी की बात करें क्यूंकि हम काफी जैसे है डिन डाट इंडस्ट्री रिप्रेजनेटेटिव से बात कर रहे हैं तो कॉटन में बीजों को लेकर शॉटेज है बीड की बीजों की जो कॉलिटी है वो भी बहुत बहतर यहां पर नहीं है जहां तक सौय की बात है उस तरह की कोई चंता आप में हाँ पर बीज के लिहास से आता बार नहीं देखते है इंडस्ट्री के पास बीज है बीज कंपनियों के पास बीज है लेकिन खरीदार की कमी है किसान इसमार्ट हो गया है उन्होंने अपना बीज लखना शूरू कर दिया है और बहुत सारे बड़े बड़े किसान जो बीज कंपनियां बनके रह गया है वो अपना बीज लखते है उसको साफ़सफाई करते हैं क्रेडिंग करके जो है दूसरे किसान को बीच देते हैं कम पैसे में तो बीच की कोई शॉटेज नहीं है कहीं पर भी ना कोई समस्या क्वालिटी की है अगर किसी को बीच चाहिए तो मैं यहां से अनौंस कर रहा हूं तो मुझसे कहें मैं कली बीच भीजवा दूँगा जहां कहीं भी हिंदुतान में बीच चाहिए बीच की समझ से बिलकुल नहीं है इस बात एक फाइनल सवाल आपसे प्राइसेज पे और मुझे याद है मिस्टर पाठा का प्राइसेज पे बहुत जादा नहीं बोलते हैं लेकिन जिस तरह सी चौपिन इस जिस तरह की वॉलिटाइल मूव्स हमने यहां पर प्राइसेज म बातों की ही है जो आप इसके अलावा जो आपको लगता है कि इस सेक्टर में देखने की जरूरत है मुझे लगता है कि टाइम आ गया है जब सरकार अपने पॉलिटिकल कंपल्संस को धूर करके शेड करके कुछ एक्शन तुरंत ले हलांकि अभी भी दो-तीन विजानसभा चुनाओं हैं लेकिन मुझे लगता है कि अब सरकार को समझ में आ रहा है कि अगर ओयल सीट पे और ओयल पे अभी काम नहीं किया तो भी बिल लूज दिबस और काफी बड़ा नुपसान हो सकता जैसे तेल का इंपोर्ट इस वार इतना बढ़ गया है और आगे बढ़ता ही रहेगा तो ड्यूटी लगने के संभावना मुझे तो लगती है वो कब हो इस बार भी हम करीब 12-14 लाग तन स्वाविनी क्रॉप कर्योबर में रखेंगे करेंगे इंपोर्ट भी इस बार 6-7 लाग तन हो चुका है तो प्राइस में को बहुत जादा फरक नहीं पढ़ेगा लेकिन ड्यूटी बढ़नी चाहिए और मैं बढ़ा होपफुल हूं कि ड् इसने पांट साल से अनाउंस हो रहा है मैं सुरतों कि शायद एक सबार वो अनाउंस हो जाए तो ओल सीड में बढ़ाने के जो और तरीके हैं और जिन पर काम होना चाहिए बड़ा इंवेस्मेंट होगा तो ओर आल मैं थोड़ा सा सुरतों की इंडर्स्टी के लिए अच्छ पानों के लिए बैचा रहेगा और स्वाइबी इन यह बाकी जो ओईल सी क्रॉप से उन पर उन पो बढ़ावा दिया जाएगा मिस्टर पार्टक as always बहुत शुक्रिया साथ जोड़ने के लिए और उन तमाम डीटेल्स पर बात भी करने के लिए लेकिन इसी के साथ एक ब्रेक का समय है जब लोटेंगे तो किशोर नारने होंगे हमारे साथ किशोर नारने हमारे साथ प्रोग्राम में जोड़ चुके है किशोर और सबसे पहले कच्छे तेल पर जानना चाहेंगे क्योंकि काफी कॉंट्रेडिक्टिक्टिक फंडमेंटल्स हैं यहां पर लेकिन उसके बावजूद भी हमने देखा है कि 80-85 की रेंज अब यहां पर ब्रेंड के लिए बनती हुई नजर आ रही है कैसे देखते हैं आप कॉरेंट लेवल्स किन चीजों पर ध्यान रखना चाहिए और आने वाले महीने के लिए किस तरह की ट्रेडिंग स्टार्ट जी हो अगर कही न कही बातचीत का जो सिलसला चल रहा है उससे थोड़ा बहुत जो रिस्क प्रीमियम है वो रिस्क मार्केट से टेक ओफ मतलब डिसकाउंट हो रहे हैं तो बट अधे से पूलन पुछ जारी रहेगा मेरे साव से इंग डिमांड स्टोरी विल प्ले प्ले अच लाजर रोल बिकॉस एस्पेशली हारा की लास्त तीन-चार महिने से हम वी और व रहे हैं तो यहां से आपको खरिदारी की रहा है यहां पर कच्छे तेल में तो मोर सपोर्ट यहां पर आगे जंत बनता हुआ किशोर साथी साथ गोल्डन सिल्वर में जस तरह की अब सिर्ता हमने यहां पर बनते वे देखी है 2300 के नीचे भी गया बहुत समय तक नहीं रुका 2300 के आस पास जो एक स्ट्रॉंग बेज गोल यहां पर बना रहा है इसे आप कैसे देखते हैं क्योंकि में में तो हमने इस टेंपररी ओफ मेरे साथ से उन्हों का एक्यमलेशन स्ट्राटेजी लॉंग टरम है और कंटीनियू रहेगा पट इए पर लुक टूप टूप एंटेश एनी डिप्स वहां पर वाइंग करने कोशे करेंगा इनितिंग क्लोस तरन 2200 देल भी एक्टिव आप्ट इन अप सब्सक्राइब को सकता है उसको लेकर थोड़ा पॉजिटिव सेंटिमेंट आया है मेरे साथ से दोनों गोल्ड और सिल्वर में वीक्नेस जारी रहना चाहिए एपसलूट शॉट टॉम में गोल्ड 71,100 71,000 तक भी इसमें गिरावट देख सकते हैं तो करेंट लेवल्स पर य आस-पास का टागेट के लिए एंड शिल्वर में 89,000 के उपर जो भी लेवल से बार बेच के चलना चाहिए 88,200 88,100 का डाउंसाइड है सो दोनों में शॉट टर्म वीक्नेस जारी रहेगा अगर मीडियम टू लॉंग टू लॉंग टॉम इन्वेस्टर से एनिटिंग लॉज का लेवल सो सकता है किशोर साथ ही साथ जो मेटल्स की रैली है थोड़ी सी थकती हुई नजर आ रही है विकाज मार्केट ने फॉवर्ड डिमांड को भी फैक्टर इन कर लिया है माइन्स के नंबर्स भी हम यहां पर बात कर चुके हैं और चीन से अफकोर्स जो डेटा है व अभी भी कॉपर है बट एगें शॉट टम में उहां पर एक कंसॉल्डेशन देख रहा हूं दूसरा जो है एक जिंक एक बहतर मेटल हो सकता है कि शॉट टम में 259 के आसपास में बाइंग का सना दे सकता हूं 262-263 तक भी अप्साइड है बट आ थिंक निकल अन अल्युमिन इंवेंटरी बढ़ेगा तो मैंने थाफ से लेड अल्युमिनम और निकल वीकर मेटल से जिंक और कॉपर बेटर ऑन दो ऑन दो बाइसाइड तो वह 500 मेटल को अफको सेग्रिगेट कर दिया गया है और कॉपर और जिंक पर आपको नज़र रखनी है जहां पर खरिदारी के म झाल झाल झाल